नमस्कार योग गुरु धीरा चेनल में आप सभी का स्वागत है 21 जून योग दिवस का दिन तो है ही एक महत्पून खोगोलिय घटना घटने जा रही है सुर्ज गरहन तो उस दिन सुर्ज गरहन लगेगा और कुछ बातों को जो योग और आयरुवेद का कॉंसेप्ट है उस तर्ज पर समझने की जौरत है नहीं तो सुर्ज गरहन का गलत प्रभा हमारे स्वास्त पर पढ़ सकता है इसलिए उन जो प्राचिन समझ है मारे रिशियो मुणियों की इसको लेकर की योग और वेद की उसको समझाने की जौरत है समझने की जौरत है बाकी चीजों में आप फस रहे हैं गरहन के आसपास वो अलग बात है सबसे पहले सूरज गरहन में जो चीजें घटित होती है उसमें तीनों चीज़ यानि आपकी पिर्थवी चंद्रमा और सूरज एक लाइन में आ जाती एक लाइन में हो जाना अब जो योग कहता है कि वो जो पिर्थवी है, हमारे यहाँ जो पिर्थवी मतलब हमारा जो सरीर है वो पिर्थवी को रिपरजेंट करता है। हमने कहा भी यत ब्रह्मान ने तत्रपिंडे जो ब्रह्मान में वो इस शरीर में है तो पृत्वी के तल पर इस शरीर को जगह दी गई गया और हमारा मन जो है वो मून के तल पर रिपरजेंड किया गया कहीं कहीं इसलिए हमने भगबान सीव को चंद्रमा दिखाया सिर के उपर वो मन की कंट्रोल की अवस्था है मन की स्थिरता है शांती की अवस्था है नहीं तो वो घूमता रहता है और जो सुर्य है वो चैतन्य का प्रतीक के रूप में प्राचीन उपनिशद वेदों से आता रहा है कि हमने सुर्य को क्या कहा consciousness का प्रतीक चैतन्य का प्रतीक तो हमेशा योग का सिधान्त यहीं है कि कैसे इन तीनों के बीच में एक तालमेल हो कैसे alignment हो और यही alignment जो है योग है जोड़ देना एक align कर देना तो इसलिए spiritual aspect में यानि आपका सरीर आपका मान और आपका चैतन एक तल पे आजा यह एक बहुत महत्कून चीज है और खगोलीय तल पर चुकी यह घटी थोरी है इसलिए यह सुर्ज गरहान साधना का दिन भी है इसलिए आपने देखा होगा कि गरहन में जब भी कोई भी गरहन होता है हमारे रिसी मुनी ने कहा कि साधना करो कुछ नहीं समझ में आता है तो किर्तन कर लो मंत्र चांड कर लो क्योंकि सब के बस की बात नहीं है कि वो योगस्त हो जाए योग साधना मिलीन हो जाए रूची कर नहीं लगता है इसलिए पहली बात कि आपको ध्यान रखनी है कि इस दीन साधना जरूरी है और संयोग से योग दिवस भी है तो उस योग दिवस के मौके पर साधना करना है काफी सारे वीडियो भी है लाइब टेलिकाष्ट भी योग गुरु धिर चैनल से होगा आप सब उसका आनन्दले सब आगी बने और कुछ बातों को ध्यान रखना है कि भोजन और पानी में दो तीन बातों का ज़्यान रखना है क्योंकि जब ग्रहन होता है सुर्ज ग्रहन खास तो पर तो सुर्ज का जो प्रभाव है वो कमजूर पड़ेगा इसलिए अंदेरा हो रहेगा वातावरन में मतलब जितना उजाला होता है अप देखते हैं वो नहीं रहे ऐसे में आपने हमेंशा देखा कि रिसी मुनियों ने कहा कि ग्रहन में बाहर बागर जाना नहीं चाहिए खाना नहीं चाहिए पीना नहीं चाहिए कारण क्या है क्योंकि जब सुर्ज का असर कम रहता है तो infection की संभाबना बढ़ जाती है viral infection जादा हो सकता है और खास तोर पर गर्ववती महिलाओं को भी बाहर जाने की सक्त मनाई है तो जिनको गर्व है धारन किये हुए है शुरुवाती गर्व है तो बच्चे को नुक्षान पहुंच सकता है या उनके वविस्थ के स्वास्ता पर नुक्सान हो सकता है इसलिए खास को तोर पर ऐसी गर्ववती माताओं को मेरा नुरोध है कि वो घर में साधना रत रहे और बाकि हम लोग भी चुकि कोरोना का काला infection अल्रेडी बढ़ा है तो इसकी संभावना बढ़ सकती है कि सुर्ज गर्ण में infection, कोरोना और बलबती हो जाए तो ऐसे भी उस तीन आप घर में रहने पे ध्यान ज़्यादा दीजिए और तीसरा चुकि खाना में हम लोग ने कहते रहें कि विसाक्त हो जाता है खाना नहीं खाना जो कुल कारण यही है कि अगर उस काल में खाना बनेगा तो उस पे जो वेक्टेरियल ग्रोथ है वो जादा होगा और वो आपके पाचन में जाकर के disturbance करेगा बिमारियां पैदा करेगा इसलिए खाने से परहेज करें तो क्या भोजन कर सकते हैं अगर किसी को जैसे बुढ़े विखती है या बिमार विखती है गरवती महलाएं उनको भोजन चाहिए ही तो ऐसे लोग सात्विक भोजन का इस्तमाल करें जैसे सुपाच्यों मूंग है इस तरह की चीजे मूंग खिचड़ी है समान और जो सात्विक भोजन लगे सुपाच्य भोजन उसको ग्रहन करें जो समाने विकती हैं वो उस काल में भोजन ग्रहन से बचें पानी को भी कहा जाता है कि ना पी हैं अगर पानी पीने की अनिवारेता दिखी भी जाती है तो बॉयल करके यानि पानी को गुनगुना करने गर्म करने तब पी हैं तो उससे क्या होगा कि किसी भी तरह की वेक्टरियल उसमें ग्रो होने की संबाबना है उसकी इस्तिती खत्म हो जाएगा तो इन बातों का बहुत सक्ति से पालन करना है और पचान चुकि सूर्ज कमजोर हो जाता है तो यतब्रम्हने तत्रपिंडे यानि हमारे भीतार की सूर्य नाड़ी भी कमजोर पड़ जाती है इसलिए हमने आईरवेत का क्या principle है कि जैसे जैसे मंद了 अगनी होंती है रातरी के प्रहर में हमको खाने के लिए कम घाता है कहा यहता है इसलिए कोई भी गरिष्ट भोजन ना करें भोजन ही ना करें तो बेटर है लेकिन कंडिशन बता दिया है सरतें कि क्या है तो उसको धियान में रखें अपचन खास तोरवे जो रोगी है पेट से सम्मंदित रोगवले वो विक्ति जादा परहेज करें और ख्याल रहे सूर्ज गरहन को देखने के लिए आप खुली आँखों से नंगी आँखों से कभी प्रत्न ना करें आँखों को नुक्सान हो सकता है रेटीना का कई सारा सेलन डैमेज हो सकता है और हम लोग के अनुभब में ऐसा आया है जब हम लोग गाव में थे छोटे थे तो देखा हो कि इस तरह की हड़ धर्मिता के कारण लोगों को आख नुक्षान हुआ है तो इन बातों का ख्याल रखना है गरवती मैलाओं को खास तोर पर ध्यान रखना है किसी को अगर एंविनिटी जिनकी कम जोर है पилось तो बिलकुल ही बाहर माज़ा वो ध्यान करें मंत्र करें किर्टन करें योग साधना करें और जिटना आप समान चनरनारी को संतुलित करने वाली है साधना करें ज़्यादा इंटेंसिव साधना करने की जोरत नहीं है सहज तरीके से जो हो सकता है खास तोर पर जो काल है उस समय अटाइमिंग आप जानते हैंगे गरहन का क्या है उस काल में खास तोर पर इन तमाम बातों का ख्याल रखें तो आपको किसी वी तरह की गरहन को ले करके पीछे का जो रिशी मुनियों का जो साइंटिफिक योग की दर्शना रहिया है आयरुवेट का जो शरीर विज्ञान का सिस्टम है उसको ध्यान में रख करके इन तमाम लोजिक को ही अपने जीवन में करें और इन बारिकियों को ख्याल रख करके योग साधना में मगन रहे और हर ग्रहन के स्वक्त इन चीजों का खास ख्याल रख के तो आज इतना ही एक एलाइनमेंट हो आपका सरीर का मन का और चैतन्य का और आपके अंदर का परमतत्त्त जग्रित हो ऐसी सुबकामना वसिष्ट योगासरम से आप सभी के लिए आज इतना ही धनिवाद नमस्का